बचपन से ही हम बहुत आलसी थे। हमारे मम्मी पापा हमारे भविष्य के लिए बहुत चिंतित रहते थे। ए बेटा, स्कूल नहीं जाएगा क्या? उठो जल्दी।
ना पापा, आज स्कूल जाने का मन नहीं कर रहा है। आज भर छोड़ दीजिए, कल से जाएँगे।
जाओ आलसी कहीं का। घर पर तो हम दिन भर सोते थे, भरपूर आनंद लेते थे, लेकिन कभी कभी क्लास में भी।
तो ये क्वेश्चन समझ में आ गया?
धीरे धीरे करके समय बीतता गया और जब हम कमाने खाने के उम्र में आए तो लोगों का अलग ही चैप्टर शुरू हो गया। हे हे साला दिन भर सोता रहता है, कोई काम धाम करता नहीं, खाली माए बाप का पैसा उड़ाता है। <laughs> बेरोजगार साला।
कथी बोलले साला?
बेरोजगार बेरोजगार।
तू सरकारी नौकरी करके हीरो हो गए, हम भी तोरा सरकारी नौकरी करके बताबो।
काहे कि हम बहुत आलसी थे, इसलिए हम नौकरी का शॉर्टकट तरीका खोजने लगे। साला पढ़ाई लिखाई तो हमसे होगा नहीं, अब लेमन चूस बाबा के पास ही जाना होगा, वही कोई उपाय बताएंगे। उसके बाद हम चल दिए लेमन चूस बाबा के पास।
हम आ रहे हैं बाबा आपके शरण में, हमको रास्ता दिखाइए।
तुम्हारी समस्या मैं समझ चुका हूँ बालक, तुम्हें नौकरी के साथ साथ छोकरी भी चाहिए। कुछ नहीं करना बालक, बस दस दिनों का उपवास रखो, नौकरी और छोकरी तुम्हारे कदमों में होगी।
बाबा खुद बेरोजगार है, तुमको क्या नौकरी
वो बालक नादान है, उसकी बातों पर ध्यान मत दो। पाँच सौ एक रुपया दक्षिणा दो और निकलो। बहुत मुश्किल से हम पाँच सौ एक रुपये का जुगाड़ करके लेमन चूस बाबा को दे दिए और दस दिन का उपवास भी रखे, फिर भी कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। हम बहुत रोए। लेकिन कैसे भी करके पैसा तो कमाना ही था। हम निकल दिए सर्कस में अपना स्टंट दिखाने। कभी साइकिल चलाकर धूम मचा ले, धूम मचा ले, धूम। <laughs> भाई और बहनों, अपन का स्टाइल पसंद आया हो तो ताली जरूर बजाइएगा। <laughs> तो कभी रिंग पहन के कमर हिलाकर
तन डोले मेरा। हो चाचा हो चाची, पसंद आया होगा तो ताली जरूर बजाइएगा, बाल बच्चा सुखी रहेगा।